गिरिडी सीहोडी रोड सित उसरी नदी पर बने नया पुल निर्मार के बाद अप्रोच रोड निर्मार में संभेटक द्वारा भारी गड़ बड़ी की जा रही है शरिवार को बरगंडा वासियों ने इसका जमकर विरोध किया बताया गया कि पुराना पुल जर जर हो जाने के बाद पुल को धुष्ट कर नया पुल का निर्मार कराया गया अब बरगंडा तक बनने वाले अप्रोच रोड निर्मार कारे में जाम नाली रहते के उपर संभेटक द्वारा स्लैब धकावा कर मिट्टी वगेरा डलवा कर अप्रोच रोड का निर्मार कर दिया जा रहा बिना साफ सफाई करवाए संविदक द्वारा स्लैब ढखवा दिया जा रहा है जामनाली को साफ नहीं करने से पानी नहीं बह पाएगा और रहागीरों के लिए परिशानी होगी इससे संबंदित जानकारी और फोटो आईसीडी विभाग को भी भेजी गई है अब प्रोजरूट बन रहा है उसमें लगातार ग्राविनों को सिकायत है कि मट्टी भरे हुए में अपनों नाली पर यह डाल दे रहे हैं इसका सिलेप साफ क्यों नहीं करवाते हैं तो अभी कहां साफ लग रहा है पूरा नाली भरा हुए है कि जतना नाली का गढधा है उतना साफ करवा है लेबर लोग से इंपोसिबल है जैसी भी लगाएंगे साफ करवाएंगे उसके बाद मट्टी लगाएंगे तो अभी जो काम रुका अभी पुनार बनाया जा रहा है पूल बनने के बाद जो उसका अप्रोच रोड बन रहा भी उसमें संवेदक द्वारा मनमाने तरीका से पहले जब काम किया तो उसमें तोड़ ताड़ हुआ उसमें सारा मेटेरियल पथल बालू इटा नाली में घुसके जाम हो गया अब इप अप्रोच रोड बनाने के लिए जो नाली में स्लेव दिया जा रहा है पहले से पूरा नाली भरा पड़ा है और उसको बनाया जा रहा है जबकि नाली को साफ नहीं करेगा तो यह पानी जीवन भर पिर राहगीरों के लिए परसानी का सबक बनेगा और हमेशा यह यहा बार फोन भी कर चुके हैं उसको फोटो भी भेज दिये वर्टसप करके अब तक वो लोग कोई करवाई नहीं कर रहा है और जैसे तैसे काम किया जा रहा है कोई भी भाग का पतादिकारी को देखने सुनने वाला कि आगे आप लोग क्या चाहरे हैं चाहरे कि पहले नाली को सा साफ करके उसके बाद सिलेप लगा कि तब उस पर मट्टी भरा जाए ताकि सही से रोड भी बने और बैठे की सम्वेदक क्या कह रहे हैं तो यहां पता नहीं है उसका जो मुंसी है कुछ ने बैठा हुए अभी चुक्चा कोई बोलता ही नहीं है लगातार आप भी लोग प मरमाना है समय देख का सकते हैं मरमाना तो नहीं कहेंगे अब लेवर आएगा और फिर कर देगा तो बीना लेवर का बीना सफाय कि यह जो लोग सिलेप ढ़ रहा था से लेप उस पर नाली पर लख रहा था तो कहीं नाली जाम होता आने वाले दिनों में परिसानी होती समस्य सब्सक्राइब करें कि आपको बहुत बार जानकारी भी दिए और आप इनसे मिलकर बोले भी लेकिन कोई मतलब लोग काम नहीं कर रहे थे अपने मन का काम कर रहे हैं लोग आगे करवा देगा और जब तक लोग करेंगा ने आगे कोई भी बुस्तान नहीं होगा चाना झाल